कोटा के MBS अस्पताल में कोरुना मरीज इलाज के लिए पहुँच रहे हैं लेकिन इस दोरान कोरुना गाइडलांग की धजियां भी उरती हुई दिखाए दे रही है अस्पताल में सोशल डिस्टेंसिंग की जम कर धजियां उड़ाए गई काफी संक्या में मरीज और उनके परिजन अस्पताल में पहुँच रहे हैं लोग लंबी कतारों में बिना सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करे खड़े हैं लोगों का कहना है कि लंबी कतारों में घंटों इंतिजार के बाद भी उनका नंबर नहीं आ रहा है शहर में पिछले 10 दिनों में 2757 कोरोना संक्रमित मरीज सामने आ चुके हैं अगर लापरवाई का यही आलम रहा तो इस्तिती बेकाबू हो जाएगी मर्ज बढ़ता गया जो जो दवा की ठीक इसी तरज पर कोटा शहर में कोरोना के हालात भयानक होते जा रहे हैं मातर पिछले 10 दिनों के अंदर ही 2757 कोरोना पोजिटीव आ चुके हैं और आगे भी यही हाल रहा तो इस्तिती बेकाबू हो जाएगी कोटा में हालात कम्यूनिटी ट्रांस्मिशन की स्टेज पर हैं बात करें पिछले 24 घंटों की तो पिछले 24 घंटों में कोटा में 599 नए कोरोना पोजिटीव मरी जाए हैं यह इस साल का सबसे बड़ा रिकार्ड है कि शिक्षा नगरी में 100 में से 18 लोग पोजिटीव निकल रहे हैं ऐसे में MBS प्रशाशन की ये घोर लापरवाही कोरोना का इलाज कम उसे बाटती जादा नजरा रही है कोटा से एवन टीवी के लिए प्रनेह विजय